मतलब पकरा गया पूर मतलब बारा वो पकरिया और फिर उसको छोड़ दिये क्यों इनसाफ नहीं है बेगोसाय जिले में एक बार फिर पुलिस पर सवालिय निशान खरी हो रही है मुखसल थानी की पुलिस के दौरा हत्याकान के एक मुख आरूपी मुखमद औरेंग जेव को गरतार करके छोड़ देने का मामला परकाश में आया है मुखमद इम्तियास की पत्नी पीरिता साध्य परविन ने मेडिया को बताया कि मुख के हत्यारा मुखमद औरेंग जेव सुंबार के शाम अपने हरदिया इससे घर पर पहुँचा था जहां गरामिनों के सायोग से उक्त आरोपी को पकर कर मुफसल थाने के हवाले कर दिया था जिसके बाद मुफसल पुलिस ने गरामिनों के सामने ही आरोपी मुहमद औरेंग जेव को छोड़ दिया जिसके बाद उसने पुलिस के गलत रवय के खिलाब को लेकर मुफसर थाना ध्यक्ट से थाने पर मिलने पहुँचे लेकिन थाना ध्यक्ट में संतोज जिनक बात नहीं बताई जिससे वे आकरोशिक ही वहीं पेड़ा ने कहा कि अगर पुलिस आरोपी को गिरफतार नहीं करती है तो आने वारे समय में इस मामले के शिकायत पुलिस के बरिये पदादिकारियों से करने को बद होंगी क्या इन्साफ की गोहर लगाना चाहते हैं फर्शासिम से इन्साफ को यहीं लगाना चाहते हैं अपना दिखाए और थाना मैंने जयतम नहीं छोड़ दिया ऐसे तो नहीं छोड़ता किया बोलने थाना परभारी किया बोलने थाना परभारी कुछ ने बोलती है क्या नम हो आपका? शादिया फरदी क्या हुआ था कल मता हुआ कल जो है से इतना दिन से जो इस उसको पकर ने रहा त। इस anythingมें बोलat ह। थाना को तो बोला, लुकेशन दो, हम पकर लेंगे तुरब, कल जो है सो पकर के अपने अस्तर से हम उसको कालर पकर के बता है, तब जा का उसको पकर के लिए आउसके बाद जो चोड़ जिए तो रहा है, कुछ चोड़ा, अकल ले बेल रिजेक्ट हुआ उसका औरंगेब को प सब्सका है और जिए को क्या की थे शूद्ह जेस करा उन्जेव को चैने बारेंगेब को कर तो आप लोग पम खब्दी तुर एम खबर किये फोलीज़ पकर उसके लिए ऐसको खबर किये पुलिकशत कि अच पठागे, इसको ना मर च obtain हम इसका बाद एक डिए ऑगरा के नाम आप्ट निए जालू